अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके साथ lachha paratha बनाने की रेसिपी शेयर करेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो आप इसे सेहरी में चाय के साथ ले सकते हैं। अक्सर सेहरी में लोग चाय पराठा खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट ये पराठा बना है। तो चलिए फिर देर किस बात की, हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेते हैं जिसमें हम दो कप भर के आटा लेंगे। तो यहाँ पर हमने मैदा लिया है, गेहूं का आटा अगर आप लेना चाहते हो तो आप ले सकते हैं। तो जब कभी भी आप आटा यूज करें या मैदा यूज करें, पहले आप उसे अच्छी तरह से छान लें। अगर आप चाहें तो इसमें ईस्ट भी डाल सकते हैं, बट हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होता है, तो आप वो बेकिंग पाउडर ले लीजिए वन पिंच जितना, हमें ज़्यादा नहीं यूज करना है। हाफ टी स्पून इसमें हम बेकिंग सोडा डालेंगे और टू से थ्री टीस्पून आप इसमें चीनी ऐड करें, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम हाफ कप के करीब दूध ऐड कर लेते हैं। हाफ कप इसमें पानी भी ऐड करेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़ने पर हम इसमें एक दो चम्मच दूध या पानी और ले सकते हैं। हमें एकदम सॉफ्ट सा डो बनाना है। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छी तरह से गूंद लिया है, एक डो की तरह बन चुका है। इसके ऊपर हल्का सा हम ऑयल लगा देंगे और 30 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट के लिए रख देते हैं। 30 मिनट के बाद हम फिर से आटा लेंगे, एक दो पंच लगाएंगे। तो यहाँ पर हम lachha paratha बना रहे हैं, तो उसके लिए हमें पराठे को बहुत ही बड़ा बनाना है, तो हम रैंक पर ही बना लेते हैं। आप चाहें तो चॉपिंग बोर्ड पे बना लें या फिर आप बड़ी सी थाली हो तो उसको उल्टा करके उसके ऊपर भी बना सकते हैं। एक बराबर हम यहाँ पर पांच पेड़ा बना लेंगे। इसके ऊपर हम सूखा आटा डाल देते हैं। अब हम पांच रोटियां एक साथ बेलेंगे। अलग-अलग करके बनाते हैं तो टाइम लगता है, बट आप इस बात का खास ध्यान रखें कि एक दूसरे में चिपकना नहीं चाहिए। आपको कोरा आटा ढेर सारा लगाएं हाथों से प्रेस करते हुए। इसे थोड़ा आप चिपटा कर लें। उसके बाद आप इस तरह से रोटियों की तरह बेलें। जिस तरह से हम रोटियां बनाते हैं उसी तरह से हमें इसे बेलना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक साथ रोटियां जो है इतनी बड़ी बन चुकी हैं। तो एक एक करके हम सभी रोटियां को अलग कर लेते हैं और इसमें हम बटर लगाएंगे। आप ऑयल भी लगा सकते हैं। अगर आप घी में बनाना चाहते हो तो घी में बनाइए, ऑलिव ऑयल में बनाना चाहते हो तो आप उसमें बनाइए। यहाँ पर आपकी अपनी चॉइस है। तो अच्छे से हम इसके ऊपर बटर लगाएंगे। उसके बाद हम सूखा मैदा डालेंगे। एक दूसरी रोटी को इसके ऊपर हम इस तरह से लगा देते हैं। फिर से हम बटर लगाएंगे। इसी प्रोसेस को हमें बार-बार दोहराना है। पांचों रोटी को हमें इसे इसी तरह से सेट करना है।
तो अब हम फिर से एक बड़ी सी रोटी बना लेते हैं। एक साथ हम सभी रोटियों को फिर से बेल लेते हैं। तो यहाँ पर आप जितना बड़ा बना सकते हो, आप बना सकते हैं। जब हम बटर और सूखा मैदा डाल देते हैं तो ये रोटियाँ जो है चिपकती नहीं हैं और कितना भी बड़ा हम इसे बना लें, बहुत ही आसानी से इसकी परतें निकलती हैं। यहाँ पर देखिए, हम आपको दिखा सकते हैं, ये देखिए कितनी पतली ये रोटियाँ बन चुकी हैं, उसके बावजूद भी ये आसानी से निकल रहा है। तो इसके ऊपर हम फिर से एक बार बटर लगाएंगे। अब हम यहाँ पर पतले पतले स्लाइसेस कट कर लेते हैं। तो चौड़ा पतला आप अपने हिसाब से काटिए। तो यहाँ पर हम सिर्फ दो पराठा बनाएंगे। ये पराठा जो है बहुत ही हैवी हो जाता है और एक पराठे में दो से तीन लोग खा सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसलिए सिर्फ दो पराठा बना रहे हैं, आप चाहें तो तीन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कटे हुए पट्टी को इस तरह से रोल बनाएंगे, लास्ट भाग को नीचे चिपका देंगे। तो लीजिए, यहाँ पर lachha paratha का पेड़ा बनकर रेडी है। तो हल्के हाथों से एक बार हम फिर से इसे बेलेंगे। तो आप कोरा आटा पहले डाल दीजिए, उसके बाद आप इसे बेलें। हमें बिल्कुल पतला नहीं करना है पराठे को। तो आप चाहें तो इसे तवे पर या फिर कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बट हम इसे अवन में बना रहे हैं। तो अवन को पहले ही हमने प्री हीट कर लिया है। इसे हम ट्रे में रखेंगे। तो जिस ट्रे में आपको इसे बनाना हो उसमें हल्का सा आप पहले बटर लगा लें। तो तीन मिनट के लिए हम इसे बेक करेंगे। और अगर आप इसे तवे पर बना रहे हैं तो लो टू मीडियम पे आप इसे बनाएं। तो तीन से चार मिनट लगेगा एक पराठा बनाने में। और हाँ, पराठे के ऊपर हमने बटर लगा लिया है। आप चाहें तो एग वॉश भी कर सकते हैं। एग का जो पीला पार्ट होता है आप उसे लगा सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा कलर आता है। तो यहाँ पर आप देखिए तीन मिनट के बाद काफ़ी अच्छी तरह से बेक हो चुका है। तो इसके ऊपर हम पहले अच्छे से बटर लगा लेंगे और कपड़े से ढककर हम इसे दस मिनट के लिए रख देते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। अक्सर लोग सेहरी में चाय पराठा खाना पसंद करते हैं, तो आप एक बार इस तरह से lachha paratha बनाकर देखें, बेहद पसंद आने वाला है सबको। तो दस मिनट के लिए हमने इसे कवर कर दिया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना परफेक्ट ये पराठा बना है, बहुत ही खस्ता बनता है। यहाँ पर आप इसकी लेयर देखिए, है ना काफ़ी ज़बरदस्त ये पराठा। तो आप लोग भी इसे ट्राई करें। वैसे तो हम आपको बता दें कि चाय हम बिल्कुल भी नहीं बनाते हैं क्योंकि हम लोग चाय नहीं पीते हैं। ये वीडियो जो है हमारे सिर्फ प्यारे प्यारे व्यूवर्स के लिए, जो चाय पराठा खाना पसंद करते हैं वो लोग एंजॉय कर सकते हैं। I hope कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो गाइस, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching guys.